जय जय शनिदेव। मकर राशि के दोस्तों, स्वागत और अभिनंदन है आप लोगों का आपके ही दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, मंगलवार 26 नवंबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा, आइए जानने का प्रयास करते हैं। उससे पहले बात करेंगे आज के पंचांग के बारे में। आज मंगलवार 26 नवंबर 2024, मार्गशीर्ष कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय छह बज के तिरपन मिनट पर होगा, तो यहीं आज का सूर्यास्त पाँच बज के चौबीस मिनट पर होगा। आज के दिन आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन कन्या राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि कन्या होगी। बात करेंगे आज के मुहूर्तों की, तो ब्रह्म मुहूर्त रहेगा पाँच बज के पाँच मिनट से सुबह पाँच बज के उनसठ मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के सैंतालीस मिनट से बारह बज के उनतीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा आज के दिन एक बज के चौवन मिनट से दो बज के छत्तीस मिनट तक। साथ ही आज अमृतकाल का समय रहेगा नौ बज के सैंतालीस मिनट रात से लेकर रात ग्यारह बज के छत्तीस मिनट तक। साथ ही आज द्विपुष्कर योग बन रहा है चार बज के पैंतीस मिनट सुबह से लेकर सत्ताईस नवंबर को छः बज के चौवन मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इन शुभ मुहूर्तों में आप कोई भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत कर सकते हैं। आज का राहु काल का समय रहेगा दो बज के छियालीस मिनट दोपहर बाद से शाम चार बज के पाँच मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत ना करें। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। तो मकर राशि के दोस्तों, आज पुराने संबंधों को मजबूत करने में सफलता मिलेगी और कोई भी अतिरिक्त काम हाथ में लेने से पहले इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आपको कुछ दैनिक जिम्मेदारियां भी आज के दिन पूरी करनी होंगी। दूसरों की मदद करेंगे और इससे आपको खुशी मिलेगी। आपके सोचे हुए कार्य पूरे होंगे और आपको कुछ ऐसे अनुभव हो सकते हैं जो पहले से कम थे। आज के दिन ऑफिस या फील्ड में सहकर्मियों का हर प्रकार से सहयोग मिलेगा। आज पैसों की स्थिति में सुधार देखने को मिल सकता है। इनकम बढ़ाने के कुछ अच्छे मौके भी आपके हाथ लगेंगे जिनसे आप खुद भी हैरान हो सकते हैं। हाल ही में कुछ नए दोस्त मिल सकते हैं। आप अपनी पसंद या मनमर्जी के कामों के लिए आज बहुत ही उत्सुक नजर आएंगे। जिस स्थिति का सामना कर रहे हैं इससे आपको फायदा ही होगा। जो खास बात है उसे गंभीरता से ही लें। आज अपनी सोच पॉजिटिव रखें और काम करने के तरीके में बदलाव करें। सब कुछ आपके साथ बेहतर होता हुआ नजर आएगा। मकर राशि के दोस्तों, आज तकदीर आपके साथ रहेगी। आज किसी दूसरे के काम में राय देने से बचें। आज दूसरों से बात करते समय सही भाषा का इस्तेमाल करें। अगर आज पहले से ली हुई ज़मीन को बेचना चाह रहे हैं तो आपको इससे काफ़ी फायदा हो सकता है। इस राशि के जो लोग सोशल नेटवर्किंग क्षेत्र से जुड़े हुए हैं उनके लिए आज का दिन बेहतर कहा जा सकता है। आज का दिन आपको खुशी देने वाला साबित होगा। परिवार वालों के प्रति सहानुभूति और प्रेम की भावना बढ़ेगी। माता से सुख मिलेगा और परिवार में ज़्यादा समय लगाएंगे। आज ऑफिस में आपको किसी काम से बाहर जाना पड़ सकता है जिससे आपकी इच्छा नहीं होगी, फिर भी आज आपको मन मारकर यह काम करना पड़ सकता है।
दोस्त आपका साथ देंगे और उनके साथ आज की शाम बिताएंगे, जिससे आज आपका मन काफ़ी खुश नजर आएगा। मकर राशि के दोस्तों, आज आपके परिवार में चल रही सभी समस्याएं दूर होंगी, साथ ही आपके प्रेम संबंधों में भी सुधार देखने को मिलेगा। नई नौकरी की तलाश में या नौकरी बदलने की इच्छा रखते हैं तो आज उनकी इच्छा पूरी होने की संभावना बन रही है और इन क्षेत्रों में अच्छे अवसर मिलेंगे। कुछ लोग आपको लगातार सपोर्ट करेंगे, आपके सोचे हुए काम पूरे हो सकते हैं। आपको किसी घरेलू सामान की खरीदारी भी करनी पड़ सकती है। आज के दिन आपके कुछ निजी मामले सुलझते नजर आएंगे और करियर के मामले में सकारात्मक ऑफर मिल सकते हैं। मकर राशि के दोस्तों, आज किसी बात को लेकर थोड़ी सी चिंता आपके अंदर रह सकती है और आपकी सेहत भी कमजोर पड़ सकती है। सर्दी खांसी की शिकायत आपको परेशान कर सकती है, जिससे खर्चों में बढ़ोतरी होगी। आज किसी दूर की यात्रा पर जाने का विचार बनेगा, लेकिन दाम्पत्य जीवन में आज खुशी मिलेगी। जीवन साथी से प्रेम बढ़ेगा। इस राशि के लोगों को प्रेम जीवन में थोड़ा सा उथल पुथल रह सकती है। संपत्ति से संबंधित मामलों में आज का दिन आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित होगा। मकर राशि के दोस्तों, आज आपका दिन बेहतर रहेगा। आज लोग आपके प्रति आकर्षित नजर आएंगे। कुछ लोगों से दोस्ती भी होगी। रोजगार की तलाश कर रहे युवाओं को आज रोजगार के नए अवसर मिल सकते हैं। इस राशि के बुक सेलरों के लिए आज का दिन मुनाफा लेकर आएगा। उम्मीद से ज़्यादा धन लाभ होगा, लेकिन आज वाहन चलाते समय सावधानी बरतें और खासकर तेज वाहन चलाने से बचें। साथ ही आज किसी अच्छे डॉक्टर से सलाह मशवरा भी लेने का प्रयास कर सकते हैं। तो मकर राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय शनिदेव।